नमस्कार। जब हस्बैंड इग्नोर करने लग जाए तो क्या करें? अधिकतर गृहिणियों की, अधिकतर शादीशुदा महिलाओं की यही एक समस्या रहती है। शादी के तुरंत बाद तो सब कुछ अच्छा अच्छा लगता है, साल भर तक तो पति अच्छा ख्याल रखता है पत्नी का, ऑफिस से फोन करता है खाना खाया कि नहीं खाया, घर पे आके पूछता है खाना खाया कि नहीं खाया, दिन में दो बार फोन करता है हाल चाल कैसे है, हेलो हाय कैसे हो क्या हो। शादी के साल दो साल तो बहुत ही अच्छा चलता है, जैसे कि आप स्वर्ग में आ गए हो, आहा क्या जिंदगी हो। पति पत्नी का रिश्ता का बॉन्डिंग इतना अच्छा होता है कि दोनों आराम से खुशी से जीवन जीते जाते हैं। लेकिन धीरे धीरे टाइम स्पेंड होता है, पति इग्नोर करने लगता है, घर पर चिड़चिड़ापन होता है, पति ऑफिस जाता तो एक भी बार फोन नहीं करता है पत्नी को, और घर पे आने के बाद में भी पति भी खाना खा लेता है, पत्नी को पूछता नहीं है खाना खाया कि नहीं खाया। छोटी छोटी बात पर चिड़चिड़ापन, पहले वाली बॉन्डिंग नहीं रहती है। आप पत्नी को वो तवज्जो नहीं देते हो, वो वैल्यू नहीं देते हो, वो इज्जत नहीं देते हो। पत्नी आखिर सोचती है कि क्या कारण है, पति मुझे इग्नोर क्यों कर रहा है और उसके पीछे क्या रीजन है पति आपको इग्नोर कर रहा है। तो आज अपन ये जानेंगे कि जब पति इग्नोर करे तो आपको क्या करना चाहिए। क्या आप ऐसे ही गुट गुट कर जीते रहोगे? अगर पति आपको इग्नोर करता रहेगा तो आप ऐसे ही मन में दुखी होते रहोगे, ऐसे ही गुट गुट के मरते रहोगे कि मेरा पति मुझे इग्नोर क्यों कर रहा है, अकेले में आंसू बहाते रहोगे? नो नेवर, ऐसा मत करना। पति इग्नोर करे तो कुछ ऐसा करना कि पति वापस आपको वैल्यू देने लग जाए, आपको अटेंशन देने लग जाए, आपको वही पहले वाला प्यार करने लग जाए। तो ऐसा आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो पता करे, अपने पति से बात करे खुल के कि क्या वजह है आप इग्नोर क्या कर रहे हो, आप घर पर चिड़चिड़ क्यों कर रहे हो, आप इतना वैल्यू क्यों नहीं देते हो, आप अपनी मेरी महत्वता क्यों नहीं समझते। सबसे पहले तो ये वजह, ये रीजन ढूंढे कि आपका पति आपको इग्नोर क्यों कर रहा है। क्या उसकी कोई पर्सनल प्रॉब्लम है? क्या उसके बिजनेस में कुछ अच्छा नहीं चल रहा है? क्या वो अपने आप में दुखी है? क्या ऐसी कोई उसे बीमारी है जो अंदर ही अंदर कचोट रही है? क्या ऐसी कोई बात है जो उस पति को अंदर ही अंदर दुखी कर रही है जो वो आपसे शेयर नहीं कर पा रहा? तो कुछ ऐसी बात खुलकर अपने पति से बात करें कि आखिर क्या बात है कि पहले वाले दिन अपने नहीं आ रहे, क्यों चिड़चिड़ापन है, क्यों मुझे इग्नोर कर रहे। तो अपने पति से खुल के बात करें कि आखिर क्या रीजन है और किस वजह से आप घर पर ऐसा माहौल बना रखा है। पति की जरूरतों को पूरी करें। कभी-कभी यह भी होता है कि पति को जो चाहता है वो नहीं मिल पाता है घर पर।
चाहे वह फिजिकल रिलेशन में हो, चाहे वो घर का इन्वायरमेंट हो, चाहे वो आपसे कुछ एक्सपेक्टेशन से लेकर हो, चाहे वो आपसे किसी भी चीज से लेकर हो। तो पति आपसे क्या चाहता है, पति की आपसे क्या डिमांड है, जितना हो सके पति की रिक्वायरमेंट, पति की जरूरतें पूरे करें। जितना आप कर सको उतना तो आपका करना चाहिए। अगर आप पति की डिमांड को अवॉइड करोगे, छोटी छोटी बातों को अगर आप अवॉइड करोगे, पति आपको यह कहेगा, खाना बनाने से लेकर कहेगा, या फिजिकल रिलेशन से लेकर कहेगा, या किसी भी चिड़चिड़ेपन से कहेगा, या आपकी कोई फिजिकल खर्च की बात है, किसी भी बात से अगर आपको कहेगा और आप उस बात को इग्नोर करोगे तो डेफिनेटली आपका पति आपको इग्नोर करेगा। तो जितना संभव हो सके हो सके पॉसिबल टू पॉसिबल अपने हस्बैंड की जरूरत पूरी करें, तो आपका पति आपको अटेंशन देने लग जाएगा। अपने हस्बैंड पर भरोसा रखें, बिलीव रखें, ध्यान रखना। जब पति आपको इग्नोर करना लगे, जब पति आपको भाव न देने लगे, तब क्या आपके मन में सबसे पहले क्या भावना आती है, क्या फीलिंग आती है पता है आपको? सबसे पहले तो आपको यह फीलिंग आती है, क्या मेरे पति का बाहर चक्कर है, क्या मेरे पति का बाहर अफेयर है। सबसे पहले आपके मन में यही बात आती है कि शादी से शादी के दो तीन साल बाद तो पति अच्छा रहता है, सब कुछ प्यार वगैरह हर चीज भाव देता है और सब कुछ बढ़िया रहता है। लेकिन जब शादी के दो तीन साल बाद पति, पति भाव न दे तो किसी भी पत्नी के मन में सबसे पहले यही सवाल आता है कि मेरे पति का कहीं बाहर चक्कर तो नहीं। तो अपने पति पर डाउट ना करें, भरोसा रखें। अगर आप ये डाउट रखकर पति पर इल्जाम लगाओगे और अगर मान लो अगर आपके पति कहीं बाहर अफेयर नहीं, वो किसी और कारण से दुखी है या किसी कारण से आपको इग्नोर कर रहा है, तो आपका पति आपके ऊपर और गुस्सा हो जाएगा, आपको और टॉर्चर करेगा, क्योंकि आपने उसका विश्वास तोड़ा, उसका बाहर अफेयर है ही नहीं और फिर भी आप उसका इल्जाम लगा रहे हो। तो सबसे पहले तो अपने हस्बैंड पर भरोसा रखें, बिना कोई सबूत के इल्जाम ना लगाएं, हर कोई से भी इल्जाम उसके ऊपर ना लगाएं। उसके आत्मसम्मान को चोट पहुंच सकती है, उसको बहुत बुरा लग सकता है। एक दूसरे के साथ समय बिताए। हो सकता है कि शादी के बाद में बच्चे पैदा हो गए हो, आपको टाइम नहीं मिल रहा है, पति को बिजनेस से टाइम मिलता है, आपको घर से टाइम नहीं मिल रहा है, तो आप एक दूसरे के साथ समय कहाँ बिताओगे? एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम बिताए। इससे क्या होता है, इससे बॉन्डिंग बढ़ती है। जब आप एक दूसरे के साथ में फ्री टाइम बिताओगे ना, तब आप अपने बारे में सोच सकोगे, तब आप अपने एक दूसरे की ज़रूरतों के बारे में जान पाओगे। तो एक दूसरे के साथ में क्वालिटी टाइम बिताए, क्योंकि आज की भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में पति पत्नी को भी टाइम नहीं मिलता, स्पेशली वो पति पत्नी जिसको पत्नी भी जॉब करती है और पति भी जॉब करता, तो उनको तो बिल्कुल टाइम नहीं मिलता है। तो एक दूसरे से क्वालिटी टाइम बिताए और एक दूसरे की ज़रूरतें समझे और एक दूसरे की ज़रूरतों को पूरी करें।